Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों, जैसे कि अभी ठंड का मौसम चल रहा है तो इस समय जो है एक जो है समस्या कॉमन देखने को मिलती है, वो है common cold की प्रॉब्लम, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम। साथ में जो है बहुत से व्यक्तियों में जो है common cold के साथ साथ जो है cough की भी समस्या रहती है, खांसी की भी प्रॉब्लम रहती है। तो इसी को ठीक करने के लिए आप सभी के लिए लाए हैं एक ऐसी दवा जो कि इन समस्या को ठीक कर सकता है। मात्र एक ही गोली खाइएगा तो पहली ही गोली खाते ही आपको तुरंत आराम मिलना शुरू हो जाएगा। तो इस वीडियो में जानेंगे कि वो कौन सी दवा है, उस कितने रुपये में आपको मिल जाएगा, इसकी क्या इंग्रेडिएंट शामिल किया गया, इसकी कंपोजिशन क्या है और इसे और कौन-कौन सी बीमारी में, समस्या में जो है इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ में जानेंगे कितनी मात्रा में लेना है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं और कौन-कौन ले सकता है, यानी इस टैबलेट को, इस दवा को लेते समय आपको कौन-कौन सी जो है सावधानियाँ बरतनी चाहिए। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, उस दवा का नाम है Monticope a tablet, जिसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको एक सौ उनसठ रुपया में 10 टैबलेट का एक पत्ता मिल जाएगा, यानी आपको एक टैबलेट जो है लगभग 16 रुपया में मिल जाएगा। ये मैनकाइंड फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया दवा है। इसके अंदर तीन इंग्रेडिएंट को शामिल किया गया है। इसके अंदर जो है montelukast सोडियम जो है 10 मिलीग्राम मिल जाएगा, Levocetirizine 5 मिलीग्राम और इसके अंदर Ambroxol हाइड्रोक्लोराइड 75 मिलीग्राम जो कि एस एस आर फॉर्म में, सस्टेन्ड रिलीज फॉर्म में दिया गया है। इसके अंदर जो montelukast सोडियम है ये एक प्रकार का जो है ल्यूकोट्रीन एंटागोनिस्ट है और इसके अंदर जो Levocetirizine है एक प्रकार का जो है ये जो है एक प्रकार का एंटीहिस्टामिनिक क्लास की दवा है जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। और इसके अंदर जो Ambroxol है ये जो है म्यूकोलाइटिक क्लास की दवा है जो बलगम को, बलगम के थिकनेस को कम करता है, बलगम को पतला करके आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है। अब बात करें कि जो है इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल किया जा सकता है, तो जैसे कि इसके अंदर जो दो दवाइयाँ हैं जो कि एंटी हिस्टामिन क्लास की दवा है, एंटी एलर्जी के रूप में काम करता है, और इसके अंदर जो एक म्यूकोलाइटिक क्लास की दवा है जो कि cough को बाहर करता है। तो इसका इस्तेमाल जो है यदि किसी व्यक्ति को जो है cough, वेट cough हुआ हो, गीली खांसी हो गया हो, ठीक है, वेट cough हुआ हो, तो उस कंडीशन में जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को वेट cough हो गया हो, गीली खांसी हो गया हो, बलगम वाली खांसी हो गया, तो उस समस्या में जो है ये दवा जो है Monticope a tablet जो है डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, बहुत ही अच्छा काम करता है। पहली गोली खाने से आराम मिलना शुरू हो जाता है। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को जो है common cold की प्रॉब्लम हो गया हो, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो गया हो, उस कंडीशन में भी जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है। common cold की प्रॉब्लम के कारण, सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम के कारण जो है छींके आ रहा हो या नाक से पानी आ रहा हो, आंखों से पानी आ रहा हो, ठीक है, नाक बह रहा हो, आंखें लाल हो गया हो, बार बार छींके आ रहा हो, नाक बंद हो गया हो, उन सभी कंडीशन में जो है ये Monticope a tablet का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है, डॉक्टरों द्वारा दिया जाता है।
इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को जो है अस्थमा हो गया हो, अस्थमा का जो पेशेंट है उनमें भी जो ये टैबलेट डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। अस्थमा के इलाज में भी जो है ये दवा जो है दिया जाता है। इसके अलावा जो है किसी भी प्रकार के मौसमी एलर्जी हो गया हो, सीजनल मौसमी जो एलर्जी हो गया हो, तो एलर्जी के कारण जो है आपकी नाक से पानी आ रहा हो तो उसमें भी यह काम कर जाता है। अब बात करें इसकी डोज की कितनी मात्रा में लेना है, तो देखिए इस दवा को बिना डॉक्टर की सलाह से आपको नहीं लेना है। जब भी लेना है कोई भी दवा लीजिए, डॉक्टर की सलाह से ही लीजिए। तो अगर कॉमन डोज की बात करें तो एडल्ट व्यक्ति को ही ये देना है, बच्चों में ये टैबलेट जो है कभी भी इस्तेमाल ना करें। बच्चों के लिए सस्पेंशन आता है उसको दे सकते हैं, लेकिन इसको कभी भी आप बच्चों में ना दें और जब भी दे डॉक्टर की सलाह से ही दे। तो कमन अगर कॉमन डोज की बात करें तो एडल्ट व्यक्ति में एक टैबलेट रात में खाना खाने के बाद देना है। आप दिन में भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आपको एक टाइम ही लेना है। लेकिन इसे रात में ले तो सबसे अच्छा होगा और इसे खाना खाने के बाद ही ले। अब बात करें इसके क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकता है, तो व्यक्ति के सिर में दर्द हो सकता है या सिर चकराना, सुस्ती आना, पेट में दर्द हो सकता है, डायरिया की प्रॉब्लम भी देखने को मिल सकता है और जो है मुंह सूखना, ये सभी जो है कुछ साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिल सकता है। तो ये या इसके अलावा कुछ और भी साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलता है तो आप जो है ये Monticope a tablet का इस्तेमाल करना बंद करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर्स को ज़रूर बताएं। अब बात करें इसको लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, तो देखिए इसे बच्चों में जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर है और जो प्रेग्नेंट लेडी है उन्हें यह टैबलेट कभी भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इस टैबलेट को रात में ही ले तो सबसे अच्छा रहता है, क्योंकि खाने के बाद बहुत से व्यक्तियों में जो है नींद, ज़्यादा नींद आने की समस्या रहती है, तो इसलिए आप इसे रात में ही यूज करें। अल्कोहल का भी सेवन नहीं करना है। यदि किसी व्यक्ति को किडनी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो उनमें ये टैबलेट ना दे। और ओल्ड एज के जो पेशेंट है बहुत सावधानी के साथ ही इस टैबलेट को देना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति को इसमें उपस्थित इंग्रेडिएंट से जो कि montelukast हो गया या Ambroxol हो गया या Levocetirizine है, किसी भी प्रकार के इसको लेते हैं इससे एलर्जी हो, तीनों में से किसी भी से भी अगर आपको एलर्जी होता है तो आपको ये टैबलेट कभी भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। या जो है यदि किसी व्यक्ति को एस्प्रिन से एलर्जी हो उनमें भी यह टैबलेट ना दे तो ही बेहतर होगा। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति को हार्ट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, थायराइड प्रॉब्लम है, ठीक है, और दौरे पड़ते हों, उनमें भी यह टैबलेट देना हो तो बहुत सावधानी के साथ और डॉक्टर की सलाह से ही देना चाहिए, ऐसे आपको नहीं देना है। तो दोस्तों ये था Monticope a tablet की संपूर्ण जानकारी। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा भी नॉलेज मिला हो तो लाइक करके जाइएगा, चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि और किसी का भी काम आ सके।